हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr. Syed Nazeeb Ulla है। मैं एक एम एस जनरल सर्जन हूँ आयुर्वेदा में और मैं चीफ एनोरेक्टल सर्जन हूँ at the anus and rectum clinic, a complete Ayurvedic surgical centre, Jubilee Hills, Hyderabad में रहता हूँ। आज हम लोग पाइल सर्जरी के बाद क्यों सब लोग को एक डर रहता है कि पाइल्स की सर्जरी करें तो दर्द ज़्यादा रहता है, दर्द रहना एक कंपलसरी है, दर्द एक महीना भर रहता है, ऐसे बहुत कुछ फॉल्स इन्फॉर्मेशन बहुत लोग के पास रहता है। इसलिए बहुत लोग क्या करते हैं, दर्द के डर से सर्जरी को नहीं करके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन ला लेते रहते हैं। फिर इसमें कितना सच है, इस विषय पे आज हम लोग बात करेंगे। स्पेशली पाइल्स में, पाइल सर्जरी में क्या होता है, जो भी एनल कुशन्स है, जो भी जो भी वीन्स है एनल कैनाल में, जो अंदर के पाइल्स के जो भी फूल कर सूजन हुए, सो वीन्स को जो भी प्रोलैप्स हो गए उसको निकाल दिया जाता है। फिर ये निकालने के तरीके बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं, जिसमें haemorrhoidectomy, laser, D G H A L, H A L, ऐसा बहुत सारे मॉडर्न सर्जरीज है। साथ ही में आयुर्वेदा में क्षारसूत्रा, क्षारकर्मा, ऐसा डिफरेंट सर्जिकल प्रोसीजर है। ये सब प्रोसीजर में मोस्ट कॉमन चीज़ क्या है, जो भी पाइल्स का ब्लड वेसल्स है, जो भी सूजन है, जो भी प्रोलैप्स हो गए, उसको कम्प्लीटली रिमूव करना। ये रिमूव करते वक्त प्रॉपरली जो भी सर्जन, जो भी सर्जरी प्रॉपरली हुआ, प्रॉपरली वो जो भी ब्लड वेसल है उसको प्रॉपरली रिमूव कर कर सर्जरी करे तो पोस्ट ऑपरेटिव में, सर्जरी के बाद में आपको आ, उतना पेन नहीं रहता, पेन नहीं होके ही आप कम्प्लीटली रिकवर हो सकते हैं। लेकिन कुछ सम कुछ बार क्या होता है कि ये पाइल्स के साथ में दूसरे अलग तरीके प्रॉब्लम लेके फिशर, फिस्टुला, पेरियानल एब्सेस, ऐसी कंडीशन रहे जब पोस्ट ऑपरेटिव में आपको पेन थोड़ा बढ़ने की आवश्यकता है। उसका मतलब क्या है, पेन है ना ज़्यादा होने के चांसेस है। फिर इसको भी हम लोग मेडिसिन से या दूसरे टैबलेट से आपको कंप्लीट कर सकते हैं। और कुछ लोगों को पाइल्स के साथ में other comorbidities like like aged patients, diabetes patients and even any I B S, I B D, Crohn's, ulcerative colitis, ऐसे अलग समस्या, अलग तरीके से समस्या रहे तो कुछ समय कुछ लोगों में पेन होने के चांसेस है। लेकिन पाइल सर्जरी को प्रॉपर तरीके से प्रॉपर डिसेक्शन करे तो आपको पोस्ट ऑपरेटिव में सर्जरी करे बाद उतना पेन नहीं रहता, जो भी है कंट्रोल, अंडर कंट्रोल में पेन रहता है। फिर आ, कुछ लोगों में पेन बढ़ने का रीज़न क्या है, वो लोग ज़्यादा एंग्जाइटी पेशेंट रहना, ज़्यादा डरना, ऐसे पेशेंट में जो भी एंग्जाइटी रहता, जो एंग्जियस रहता, वो पेशेंट में पेन ज़्यादा बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। कुछ लोग डॉक्टर का जो प्रिकॉशंस है जो प्रॉपरली फॉलो नहीं करते, उन लोगों में भी पेन बढ़ने के चांसेस है। जो लोग प्रॉपरली मेडिसिन नहीं लेकर इरेगुलर मेडिकेशंस में रहते हैं, वो लोग को भी पोस्ट ऑपरेटिव पेन होने के चांसेस है। जो लोग इरेगुलर डाइट, सर्जरी होने के बाद भी डाइट, स्लीप, ये सब चीज़ को इरेगुलर इरेगुलर जो भी फॉलो करते रहते हैं, उन लोगों में भी आपको पाइल्स सर्जरी के बाद पेन आने के चांसेस ज़्यादा है। लेकिन पाइल सर्जरी के सर्जरी के बाद प्रॉपरली सर्जरी करना, प्रॉपरली एक स्पेशलिस्ट के बाद जब भी आप सर्जरी कर लेते हैं, उसके बाद प्रॉपरली डॉक्टर जो बोले उसका इंस्ट्रक्शन प्रॉपरली फॉलो होकर प्रॉपरली मेडिकेशन को लेना, प्रॉपर फॉलो अप रहना, ये ये सब फॉलो करें तो आपको पोस्ट ऑपरेटिव में सर्जरी करे बाद आपको कुछ पेन नहीं रहकर आप कम्प्लीटली रिकवर होने के चांसेस है। जो भी बहुत लोग बोलते हैं कि सर्जरी के बाद पेन रहता, वो सब चीज़ गलत है। आप जब भी आप सर्जरी कर लेना चाह रहे हैं, जब भी आप पाइल से सफ़र हो रहे हैं, एक स्पेशलिस्ट को जाकर मिलो, उनसे डिस्कस करो, तो आपको ऐसा तकलीफ़ नहीं होकर आप कम्प्लीटली रिकवर हो सकते हैं। And thank you so much.